हेलो नमस्कार फ्रेंड्स, मैं अभिषेक त्रिपाठी स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel content for UPSC and uppcs पे। दोस्तों आज तारीख है 2 अक्टूबर 2022। आज दोस्तों गांधी जयंती का दिन है, आज संडे है। संडे को जैसा अपना शुरू से चलता आ रहा था दोस्तों कि हम यहाँ पे अपने क्या करते हैं कि द हिंदू के साइंस एंड टेक के आर्टिकल्स देखते हैं और कुछ इंडियन एक्सप्रेस के ज़रूरी करंट अफेयर्स को डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों आइए शुरुआत करते हैं अपने फ्रंट अफेयर्स से ही, करंट अफेयर्स में। दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे कि the PM launches five G knock on the doors of the new era infinite opportunity. तो वही वाली बात है दोस्तों, आप यहाँ पे देखोगे कि किस तरीके से पीएम मोदी ने एक न्यू एरा की शुरुआत कर दी। न्यू एरा की शुरुआत में समझने की कोशिश करो दोस्तों कि आप यहाँ पे देखोगे कि किस तरीके से फोर जी से फाइव जी में इंडिया कन्वर्ट होने वाला है। आप देखोगे कि रिलायंस जियो ने किस तरीके से नई मुहिम, नई पहल की है कि शुरुआती दौर में आप देखोगे, शुरुआती क्या मतलब इसी दिवाली तक अपने मेट्रो सिटीज़ में दिल्ली, कोलकाता, महाराष्ट्र, मुंबई और आप देखोगे बैंगलोर, तो ये सारी जो अपनी मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं वहाँ पे आप देखोगे कि किस तरीके से अब धीरे-धीरे फाइव जी नेटवर्क मिलेगा। लेकिन धीरे-धीरे आप देखोगे कि अगले साल तक अक्टूबर तक हमको और भी five G network all over India में मिल जाएगा। अच्छा दोस्तों, यहाँ पे एक मतलब कह सकते हो कि सोचने वाली बात है जो यहाँ पे नहीं लिखी है, पर मैं आपको सोचने के लिए कहता हूँ। आप ये समझने की कोशिश करना दोस्तों कि किसी भी देश की तरक्की जो होती है ना, उसके मॉडर्न डे टेक्नोलॉजी के विकास से ही होती है। हमारा जितना भी ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी की तरफ इनोवेशन होगा ना, उतना ही हमारे राष्ट्र की तरक्की होगी। इन द सेंस समझने की कोशिश करिए कि अंग्रेज हिंदुस्तान को दो चीज़ सबसे खूबसूरत देके गए थे, एक रेलवे और दूसरा यूपीएससी, जिसके लिए आप मर मिटने को भी तैयार हो। रेलवे ने इंसान की सोशल लिंकिंग को किया, उनके काम को आसान किया। जो उस समय इंडस्ट्रियलिस्ट बन चुका था हिंदुस्तान, जो इंडस्ट्रियलाइजेशन इंडिया में आ चुका था, उस इंडस्ट्रियलाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन के तहत आप देखोगे कि किस तरीके से जब सामान की रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़ती थी ना, तो एक कोने से दूसरे कोने पहुंचाने के लिए जो काम 10 दिन का होता था वो रेलवे ने 2 दिन 3 दिन का सफ़र तय किया। तो पहली चीज़ ये। और दूसरा, लॉ एंड ऑर्डर के एफिशिएंट जो अभी तक हमारी सिर्फ जुबान पे चलती थी, उस लॉ एंड ऑर्डर को उन्होंने एक डिग्निफाइड वे में लाया। तो डिग्निफाइड वे में लॉ लाने के बाद आप देखोगे कि धीरे-धीरे कैसे एडमिनिस्ट्रेशन एफिशिएंट चलने लगा। तो वही तरीके से यहाँ पे भी बातें हैं दोस्तों, किस तरीके से आप कनेक्टिविटी के दौर में, ये जो देखिए दोस्तों कनेक्टिविटी की पहल है ना, करंट टाइम में जो फोर जी से हम अपने आप को फाइव जी में अपडेट करने जा रहे हैं ना, इससे क्या है कि जो कनेक्टिविटी की पहल है वो काफ़ी हद तक और बेहतर हो जाएगी। देखिए दोस्तों, जो एक एडमिनिस्ट्रेटिव की थिंकिंग के हिसाब से यहाँ पे बातें हैं, देखिए जो फर्स्ट फेज का टारगेट है वो 200 सिटीज़ का है और बाकी जो टाउन्स वगैरह में आएगा वो 6 मंथ्स के बाद का आएगा। जो यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, जो एक अधिकारी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचने वाली बातें हैं, वो मैं यहाँ आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों, ये उतनी डिटेल होलिस्टिक वे की नॉलेज नहीं है, ठीक है। हाँ, आगे एक आध दो दिन बाद ये और आता है तो मैं इस चीज़ को ज़रूर कवर करूंगा। अगर इस पर एडिटोरियल्स आते हैं तो मैं इन चीज़ को ज़रूर कवर करूंगा। जो यहाँ पे एक सोचने वाली बात है वो मैं आपको एक हाई ऑर्डर थिंकिंग डेवलप करने की कोशिश के हिसाब से आपको समझाता हूँ। आप ये सोचो दोस्तों कि ये जो कनेक्टिविटी आज बनी है, जो ये हुआ है, ये जो धीरे-धीरे आप एक चीज़ को देखो कि किस तरीके से बीएसएनएल का नेटवर्क गांव-गांव देश-देश में है। लेकिन उसी तरीके से एक चीज़ याद रखना दोस्तों, जिस दिन बीएसएनएल प्राइवेट प्लेयर्स के हाथ में चला जाएगा ना, उस दिन बीएसएनएल बहुत प्रॉफिट वाली कंपनी बन जाएगी। प्रॉफिट वाली कंपनी बनने की इन द सेंस समझने की कोशिश करो, मैंने ये बातें आपको कई बार समझाई होंगी, कई बार कहा होगा कि private player is generally play for profit.
Not for development. In the sense समझने की कोशिश करो, आपको गांव देहात में सरकारी बैंक के ही एटीएम मिलेंगे, ना कि एचडीएफसी और आईसीआईसीआई बैंक के एटीएम मिलेंगे। क्यों? क्योंकि प्राइवेट एंटिटी प्लेयर सिर्फ अपने प्रॉफिट पे काम करते हैं, उनको अपने विकास से कोई मतलब नहीं। आज भी सरकारी दफ्तरों के जो होंगे कर्मचारी, वो अपनी पेंशन सरकारी बैंक में ही लेना पसंद करते हैं, ना कि प्राइवेट बैंक में। क्यों? बेशक हम इस चीज़ को मानते हैं कि सरकारी में सुख सुविधाएं थोड़ा सा प्राइवेट प्लेयर के मुकाबले उतना ईजिली नहीं है। आप पासबुक की प्रिंट कराने भी जाओगे तो एक घंटा लाइन में खड़े रहोगे, पता चलेगा कि खराब है, कल आना। वो बात सही है, लेकिन आज भी जो विश्वास है ना वो पब्लिक पार्टनरशिप पे ज़्यादा ही है, पब्लिक प्लेयर्स पे ज़्यादा ही है। तो वही यहाँ पे बात है दोस्तों कि कैसे PM launches 5G knock on the doors on the new era infinite opportunity. तो वही जो मैंने आपको यहाँ पे बात की कि किस तरीके से नई अपॉर्चुनिटी। अब देखिए दोस्तों 4G से 5G के कंटेक्स्ट में जो मोर इंपॉर्टेंट बात है वो मैं आपको बताता हूँ इसके कनेक्टिविटी स्पीड के बारे में। इसकी कनेक्टिविटी स्पीड के बारे में अगर आप देखोगे दोस्तों तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात निकल के आती है उसमें यह है कि देखिए अभी तक क्या था कि हमारी जो 4G की कनेक्टिविटी की स्पीड थी ना वो 100 मेगाबाइट पर सेकंड के हिसाब से चल रही थी, लेकिन अब जब 5G के मेगाबाइट के, जब 5G पे हम आ जाएंगे तो धीरे धीरे 1 गीगाबाइट पर सेकंड के हिसाब से भी हमारी स्पीड तब्दील हो सकती है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे ये मोस्ट इंपॉर्टेंट था, ये हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया। अब दोस्तों यहाँ पे एक छोटी सी न्यूज़ है, इस न्यूज़ को यहाँ पे देखेंगे दोस्तों। इस न्यूज़ में क्या है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में आप देखोगे कि वोटिंग हुई कि किस तरीके से ये जो यूक्रेन की जो चार सिटीज़ है ना, रशिया ने इनको एनेक्स कर लिया और कह दिया कि अब ये हमारा है। अच्छा दोस्तों, क्या हुआ कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में क्या हुआ कि पंद्रह मीटिंग, पंद्रह मेंबर्स की जो मीटिंग होती है जिसमें पांच तो जो है परमानेंट मेंबर होते हैं और दस नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं। तो आप देखोगे कि इनमें से वोटिंग में क्या हुआ कि पांच कंट्रीज ने एब्सटेन कर दिया। पांच कंट्रीज में जो एब्सटेंस किया, अब देखिए दोस्तों एक चीज़ याद रखना, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में और यूनाइटेड नेशन के मीटिंग्स में क्या मैंडेटरी, क्या इंपॉर्टेंट फीचर है। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जो मीटिंग होती है ना दोस्तों, ये जो कोई भी चीज़ पारित की जाती है उस पारित के तहत अगर मान लीजिए जो वोटिंग होती है अगर आपके फेवर में हो या आपके विरोध में है तो वो आपके ऊपर मैंडेटरी हो जाती है, क्योंकि आप एक वर्ल्ड कोलिज्म पे आ चुके हो, वर्ल्ड कोलिज्म पे आप अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहे हो तो वहां आपको उस मेमोरेंडम को या उस चीज़ को फॉलो करना पड़ेगा। तो यही यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की यहाँ पे बात है। आप देखोगे कि किस तरीके से इंडिया ने एब्सटेन किया। इंडिया ने एब्सटेन करने के साथ साथ देखिए दोस्तों, रशिया से हमारी दोस्ती है ही अच्छी। रशिया के साथ करंट टाइम में यूक्रेन क्राइसिस के बाद देखिए यूएस ने हमारे पास सैंक्शंस वैसे भी लगा के रखे हैं। हाँ, यूरोपियंस में इनकी यूएस की दादागिरी चलती है, ये, ये ट्रेड करने से वैसे भी हमारे ऊपर रोक टोक लगी हुई है। तो आप देखोगे कि करंट टाइम में क्या है कि एक रशिया ही तो है हमारा जिसके साथ हमारी पार्टनरशिप चल रही है, हमारा अच्छा खासा एक्सपोर्ट चल रहा है, तो इस एक्सपोर्ट्स के चलते इंपोर्ट चल रहा है। तो यही सारी बातें हैं कि जो इंडिया के जो सिक्योरिटी काउंसिल की जो अपने इंडिया के एक रिप्रेजेंटेटिव एम्बेसडर हैं जिनका नाम है रुचिका काम्बोज। देखिए दोस्तों, बहुत ही कह सकते हो कि एक डिग्निफाइड पोस्ट होती है, मतलब कह सकते हो बहुत प्रिविलेज वाली, प्रिविलेज वाली इन द सेंस जब आप आईएफएस अफसर बन जाओगे ना, बेसिकली जो कम उम्र के आईएएस अफसर हुआ करते हैं ना दोस्तों, उन्हीं को ये डिग्निफाइड पोस्ट वगैरह मतलब बहुत ज़्यादा प्रिविलेज आपको मिलता है सोसाइटी में, मनी से, हर चीज़ से आपको बहुत बेहतरीन प्रिविलेज मिलेगा। इन्होंने क्या किया कि एब्सटेन, एब्सटेन करने के साथ साथ आप देखोगे कि
रेजोल्यूशन में एब्सटेन करने के साथ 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 में एक छोटा सा मतलब पीस, पीस वर्ड के तहत इन्होंने ये बातें कही। पीस वर्ड की बातों में इन्होंने ये कहा दोस्तों कि किस तरीके से यूक्रेन के साथ नेगोशिएशन करके मामले का शॉर्ट आउट किया जा सकता है। ठीक है दोस्तों, तो आइए चलिए इस न्यूज़ को थोड़ा आगे होलिस्टिक वे में डिटेल में कवर करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे लिखा है Indian abstains on the United Nation Security Council to condemn the Russia's calls for talks. तो देखिए दोस्तों मामला क्या है कि करंट टाइम में क्या हुआ कि रशिया यूक्रेन की जो करंट टाइम में जो विवाद है ना, उसके कंटेक्स्ट में क्या है कि यूएस चाहता है कि रशिया के खिलाफ आवाज़ उठाई जाए। अब इंडिया इस चीज़ को चाहता नहीं। अब देखिए चाहेगा क्यों? देखिए there is no common friends and no common enemy in the international relations. आपके देश की तरक्की तभी होगी जब आप दूसरे से अलग होगे। आपके पड़ोस में किससे क्या विवाद है उससे मतलब नहीं है। हमारे अगर आपके पड़ोसी से संबंध अच्छे हैं तो कल को चीनी अगर हमारे घर में खत्म होगी तो हम बगल वाले पड़ोसी से ही मांगने जाएँगे। ठीक है, तो मामला यह है। अब इंडिया ने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में एब्सटेन कर दिया, रुचिका कंबोज जी ने एब्सटेन किया। अब मामला क्या है कि एक पीसफुल वर्ड से रेफरेंडम जारी किया। उसमें क्या था दोस्तों कि ये कहने वाली बातें थी कि किस तरीके से एक पीसफुल में नेगोशिएशंस किए जा सकते हैं। अब हुआ क्या ना कि यूक्रेन के चार डिस्ट्रिक्ट्स को, चार जगहों को हथिया लिया। अब रशिया ने हथियाने के बाद क्या किया? अब देखिए हथियाने का क्या मकसद था, जो वहाँ से उनकी एक इकोनॉमिक कॉरिडोर क्रिएट हो रही थी, economic corridor in the sense समझने की कोशिश करिए, जो एनर्जी रिफाइनिंग की जो प्रोसेस थी ना, जहाँ से एनर्जी को गेन किया जा सकता था बेहतरीन ढंग से, जहाँ पे रिसोर्सेज मिल रहे थे ना, उस चीज़ को रशिया ने ले लिया। अब देखिए दोस्तों रशिया ने जो लिया वो जो चार यूक्रेन के जो रीजन्स है ना, लुहानस्क, डोनेस्क, खेरसोन एंड ज़ेपोरिज़िया, तो ये जो चार डिस्ट्रिक्ट्स हैं, चार डिस्ट्रिक्ट्स का ना, ये जो चार रीजन है ना यूक्रेन के, ये रशिया के मेन बेसिकली इलीगल हथियाने का कारण यही था। के कंटेक्स्ट में क्या है कि डोनेस्टिक और ये सारे रीजंस को कैप्चर करने का जो मेन मोटिव था ना, वो रिसोर्सेज को अपनाने को था। अब रिसोर्सेज के अपनाने के साथ साथ आप देखोगे कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को जैसे मैंने बता दिया कि पंद्रह कंट्रीज होती है, पंद्रह कंट्रीज में क्या होता है दोस्तों कि पांच कंट्रीज परमानेंट मेंबर होती हैं, दस कंट्रीज जो होती है वो नॉन परमानेंट मेंबर होती है। इंडिया भी नॉन परमानेंट मेंबर में ही आता है। ठीक है, ये प्रीलिम्स का फैक्ट बन सकता है। यूपीपीसीएस में ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं। अब आईएएस का तर्ज बदल चुका है, अब आईएएस में ऐसे क्वेश्चन नहीं आते, सन दो हज़ार चौदह पंद्रह में कभी कदार आया करते थे। तो आप देखोगे कि जो चार कंट्रीज एब्सटेन करने वाली थी, China, Gabon, India and Brazil. देखिए इंडिया बेसिकली भले एब्सटेन किया हो, रशिया इस चीज को समझ चुका है कि इंडिया सपोर्ट कर रहा है और कहीं ना कहीं ये हमारे लिए फ्रेंडली रिलेशंस के लिए अच्छी भी बातें हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि यूएस ने हमारे पर वैसे भी सेक्शंस लगा के रखे हैं। आप देखोगे कि करंट टाइम में किस तरीके से वेनेजुएला से हम चाहें तो पेट्रोल खरीद लें। एक चीज याद रखना दोस्तों, दो हज़ार तेरह के जेसीपीओ के एग्रीमेंट के बाद अगर इंडिया पे वेनेजुएला से खरीदी पे रोक ना लगाई होती ना, तो आज हिंदुस्तान में पेट्रोल तीस से चालीस रुपए लीटर मिल रहा होता। ये फैक्चुअल बातें हैं। देखिए पेपर देना अलग चीज होती है, एडमिनिस्ट्रेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच डेवलप करना अलग चीज होती है। सोच तब डेवलप होगी जब धीरे धीरे उस चीज को पढ़ोगे, समझोगे कि ये न्यूज यहाँ पे इंटरनेशनल एरेना की थी। अब दूसरी न्यूज इकोनॉमी के कंटेक्स्ट की बात है। अब देखिए दोस्तों क्या है कि दिल्ली सरकार ने पॉल्यूशन को कंट्रोल करते हुए एक नई पहल की है। यहाँ पे देखिए दोस्तों इनकी एक नई स्कीम आई है। नई स्कीम के तहत आप देखोगे कि new petrol and diesel without the pollution in Delhi from the twenty five October. आप देखोगे दोस्तों कि हुआ क्या जा रहा है कि पॉल्यूशन चेक सर्टिफिकेट्स का प्रोग्राम लाया जा रहा है, जो कि पच्चीस अक्टूबर से इस चीज को इंप्लीमेंट किया जाएगा। इंप्लीमेंट के तहत आप देखोगे कि यहाँ पे मामला यह है कि जिन गाड़ियों का पॉल्यूशन बराबर नहीं है, पॉल्यूशन की कॉपी उनके पास बराबर नहीं है, जैसे कार्स हैं, बाइक्स हैं, तो उनको पेट्रोल और डीजल नहीं दिया जाएगा। देखिए दोस्तों, कहीं ना कहीं ये कुछ हद तक इस स्कीम की मैं सराहना भी करता हूँ। शायद क्या है कि इस पॉल्यूशन ये जहां से आ रहा है उसी को कम करने की पहल की गई है। तो वही पर बात है, जिसके पास पॉल्यूशन का पेपर नहीं होगा वो पेट्रोल डला नहीं पाएगा, पेट्रोल नहीं डला पाएगा तो इथेनॉल निकलेगा नहीं, कार्बन एमिशन निकलेगा नहीं, कार्बन एमिशन नहीं निकलेगा तो पॉल्यूशन जो है कुछ हद तक सही रहेगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक छोटी सी न्यूज़ थी, महाराष्ट्र सरकार ने एक छोटी सी पहल की है। अभी तक क्या है दोस्तों कि हम मतलब जनरल अवेयरनेस की न्यूज़ है, ये छोटे मोटे एग्जाम्स में बन सकती है, एसएससी वगैरह में ये एग्जाम में बन सकती है। आप देखोगे दोस्तों कि यहाँ पे लिखा है not hello से Vande Mataram on calls, Maharashtra government directive to the officials. देखिए दोस्तों, यहाँ पे मामला क्या है कि अभी तक क्या था कि जैसे हम फोन पे हेलो बोलते हैं ना, महाराष्ट्र सरकार ने नई पहल की है कि अब हम वंदे मातरम बोलेंगे। अच्छा दोस्तों देखो, एक चीज़ याद रखना, ये जो हेलो वर्ड है ना, ये अखबार में तो इसके बारे में नहीं है, इंडियन एक्सप्रेस में इसके बारे में नहीं है, पर मैं आपको थोड़ा सा एक डिटेल नॉलेज देता हूँ। ये जो हेलो वर्ड है ना, फोन का आविष्कार करने वाले दोस्तों अलेक्जेंडर ग्राहम बेल थे। तो अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने जब पहला फोन बनाया था ना, तो उन्होंने जो पहला टॉक किया था ना, वो अपनी पत्नी के साथ किया था। तो उनकी जो पत्नी का नाम था ना, वो नाम था हेलो। तो तब से वही जब भी हम फोन उठाते हैं ना, तो हेलो जो बोलते हैं ना, वो अलेक्जेंडर ग्राहम बेल की पत्नी का नाम है। ठीक है दोस्तों, तो आइए ये न्यूज़ यहाँ पे कंप्लीट हुई। अब थोड़ा सा इकोनॉमिक के कंटेक्स्ट की न्यूज़ को देखेंगे। अभी दोस्तों थोड़ा इकोनॉमिक के कंटेक्स्ट में ये एक न्यूज़ है, tokenization norms for the card transaction, how do they work. देखिए दोस्तों, अभी तक क्या है ना कि हम करंट टाइम में क्या करते हैं कि जैसे मान के चलिए ऑनलाइन शॉपिंग्स वगैरह करते हैं ना, तो ऑनलाइन शॉपिंग्स वगैरह में क्या है कि जब हम कार्ड से पेमेंट करते हैं ना, तो वो जो पेमेंट का गेटवे होता है ना, वो क्या करता है कि हमारे कार्ड की इन्फॉर्मेशन को चुरा लेता है। कार्ड की इन्फॉर्मेशन को चुराने के साथ साथ समझने की कोशिश करिए कि होता क्या है, जो हमारे कार्ड का इंपॉर्टेंट एक्सपायरी नंबर, जो सीवीवी नंबर होता है ना, वो उस डेटा को सेव कर लेता है, स्टोर कर लेता है। तो क्या है दोस्तों कि इससे स्कैम के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो करंट टाइम में क्या है कि आरबीआई ने इस चीज़ पे कोशिश की है, एक टोकनाइजेशन सिस्टम लाने की कोशिश की है। Tokenization system in the sense समझने की कोशिश करिए दोस्तों कि जैसे आप कसिनो खेलने जाते हो, तो कसिनो में जब खेलने जाते हो तो लाल रंग, हरे रंग, पीले रंग का जो कॉइन्स हमको मिलते हैं ना, तो मान के चलिए पीले रंग की कॉइन की कीमत सौ रुपये हुई, हरे रंग की कॉइन की कीमत चालीस रुपये हुई, लाल रंग के कॉइन की कीमत पचास रुपये हुई। ठीक है, तो उसी तरीके से पर स्पेसिफिक पर्सन पे एक टोकनाइजेशन सिस्टम, एक टोकन आएगा। उस टोकन में क्या होगा कि उस डेटा का इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड होगा, उस टोकन में उस स्पेसिफिक पर्सन का स्पेसिफिक कार्ड रिकॉर्ड होगा। तो जब भी आप कभी मान के चलिए पेमेंट करने जाओगे तो वो जो टोकन सिस्टम होगा ना, वो जो टोकन नंबर होगा ना, वो टोकन नंबर आप एंटर करोगे पेमेंट गेटवे पे, पूरा आपकी कार्ड डिटेल प्रोसेस हो जाएगी और आपकी पेमेंट हो जाएगी। नतीजा क्या है कि आप किसी साइबर फ्रॉड से भी बच सकते हो और अपनी जानकारी की प्राइवेसी किसी और को भी नहीं दे सकते हो। ठीक है दोस्तों, ये आरबीआई की गाइडलाइंस थी, ये बेसिकली इन्फोर्स हो जाएगी एक अक्टूबर से, कल से इन्फोर्स हो चुकी है। ठीक है दोस्तों, तो इसका जो सार था कहानी का वो मैंने बता दिया। अब चलिए दोस्तों आगे की न्यूज़ को देखते हैं।
अब दोस्तों इस न्यूज़ को देखेंगे। इस न्यूज़ में क्या है दोस्तों कि आप यहाँ पे देखोगे कि centre hikes mid day meal per child cooking cost by 9.6%। अब देखिए दोस्तों क्या है ना कि करंट टाइम में जो पीएम पोषण के तहत जो एक थाली बच्चों को पड़ रही है ना, जो प्राइमरी स्कूलों में जो मिड डे मील स्कीम बढ़ रही है ना, उसके तहत क्या है दोस्तों कि करंट टाइम में जिस तरीके से महंगाई का दर बढ़ता जा रहा है, इन्फ्लेशन रेट बढ़ता जा रहा है, तो उसके तहत तो सारी चीज़ें महंगी हो रही हैं। एलपीजी के दाम भी महंगे हैं, दाल के भी दाम महंगे हैं और सब्जियों के भी दाम महंगे हैं। तो उसके तहत में आप देखोगे कि करंट टाइम में क्या है कि गवर्नमेंट ने एक डिसीजन लिया है। डिसीजन के तहत आप देखोगे कि कम क्या है
कि अभी तक क्या था, जो फूड और सोसाइटी के जो एक्टिविस्ट हुआ करते थे क्या, उन्होंने उनकी ये डिमांड थी, उस फूड एक्टिविस्ट की ये डिमांड हुआ करती थी कि वो थोड़ा सा गवर्नमेंट से ये पहल कर रहे हैं, ये उम्मीद कर रहे हैं कि गवर्नमेंट थोड़ा सा फंड और एलोकेट करे। उस फंड को एलोकेट करने का मेन मकसद क्या है दोस्तों कि जो करंट टाइम में जो इन्फ्लेशन है ना, उसके तहत ये सारी चीज़ें जो महंगी में मिल रही हैं, जैसे दाल हो गया, चावल हो गया, एलपीजी हो गया, तो इस चीज़ को टैकल कर सकें। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों एक छोटा सा डाटा है, आप देखोगे कि गवर्नमेंट ने ग्यारह दशमलव आठ करोड़ स्टूडेंट बेनिफिशरीज इंक्रीज किया है, मोर फंड्स को और दिया है, मतलब फंड एलोकेट किया है। अब देखिए दोस्तों एक थोड़ा सा डाटा है, Since the last hike in the early 2020, the cooking cost per child, ये देखिए दोस्तों एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप चाहो तो इस चीज़ को कहीं पे इनकॉर्पोरेट कर सकते हो। इस चीज़ को अगर इनकॉर्पोरेट करोगे ना तो एक अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा। आप देखिए दोस्तों इस डेटा को लिखा है कि since the last hike in the early 220 the cooking cost per child has been 4.97 per child per day in primary classes class 1 to fifth. मतलब मान के चलिए कि प्राइमरी क्लासेस जो कक्षा एक से लेकर कक्षा पाँच तक के जो बच्चे हैं उनका जो पर चाइल्ड का जो कॉस्ट पड़ रहा है ना वो चार दशमलव नौ सात पैसा पड़ रहा है। और उसके बाद सिक्स स्टैंडर्ड से लेकर एट्थ स्टैंडर्ड तक के जो बच्चे पढ़ रहे हैं ना उनकी जो थाली की कॉस्ट पड़ती है वो सात दशमलव चार पाँच पैसे के हिसाब से पड़ती है। आप देखोगे धीरे धीरे दोस्तों क्या हुआ कि ये इंक्रीज कर गई है। इनकी जो इंक्रीमेंट हुई है ना दो हज़ार बीस से दो हज़ार, ये करंट टाइम में बाईस जो चल रहा है दो हज़ार बीस के हिसाब से ये जो इंक्रीमेंट हुआ है ना, अब जो प्राइमरी के बच्चों की जो कॉस्ट पड़ रही है वो पाँच दशमलव पैंतालीस पैसा पड़ रही है और एट्थ स्टैंडर्ड जो छह से लेकर आठ तक के स्टैंडर्ड के बच्चों की पहले कॉस्ट सात दशमलव चार पैसा थी, अब वो आठ दशमलव एक सात पैसा हो गई है। तो इसी बढ़ती महंगाई की यह चिंता जताते हुए, अब देखिए दोस्तों चिंता जताते हुए क्या हुआ कि थोड़ा सा गवर्नमेंट ने फंड को और एलोकेट किया है ताकि इस चीज़ को और बेहतर बनाया जा सके। देखिए दोस्तों ये थोड़ा सा एक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, आप चाहो तो इसको अच्छे से मतलब कहीं पे इंकॉर्पोरेट कर सकते हो। यहाँ पे लिखा है दोस्तों, the education ministry has also advise to hold talks with the food ministry to offset inflation on pulses, which is the major source of protein in hot cooked meal provided under the scheme, which is among the largest initiative in the world to enhance nutrition levels to school going children. तो वही वाली बात है दोस्तों कि फूड मिनिस्ट्री की ये जो है ना major source of protein hot cooked meals provide करने की इस स्कीम के तहत है कि किस तरीके से बच्चों को स्कूल जाने के साथ साथ एक न्यूट्रिशन भी दिया जाए। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा एक छोटा सा कह सकते हो कि बात लिखी है, यहाँ पे लिखा है दोस्तों subsequently it rose by the 5.35% in 2018 to 2019, 3.09% to 2019 to 2020, 10.99% to 2020 to 21। आप देखोगे कैसे दिन पे दिन परसेंटेज बढ़ता ही जा रहा है। Now sources said the government is likely to devise a new PM Poshan index to track the change in prices of items the mid day meal basket. तो वही वाली बात है दोस्तों कि किस तरीके से गवर्नमेंट जो पीएम पोषण के तहत इंडेक्स के तहत मिड डे मील की जो बास्केट में जो एक बास्केट में मिड डे मील मिल रहा है ना उसको प्राइसेस को ट्रैक करने की कोशिश के तहत आप देखोगे कि फंड के एलोकेशन पे यहाँ पे बात है। अब देखिए दोस्तों क्या हुआ कि लास्ट ईयर में पीएम पोषण को जो रीनेम किया गया, इसके तहत क्या हुआ कि जो मतलब कह सकते हो कि जो इस प्रोग्राम को चलाया गया ना, इसमें बाकायदे यहाँ पे डिवीजन की बात लिखी है। देखिए दोस्तों थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसमें लिखा है सिक्सटी बाई फोर्टी का रेशियो जो कुकिंग कॉस्ट आ रही है ना वो यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट्स के बीच में है। मतलब साठ परसेंट जो खर्चा हायर करेगी वो यूनियन गवर्नमेंट करेगी, चालीस परसेंट स्टेट गवर्नमेंट करेगी। और उसी तरीके से लेजिस्लेचर की भी यहाँ पे बात है, लेकिन नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स और जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और अपना उत्तराखंड, इसके तहत जो यहाँ पे बातें हैं उसमें 90 टू 10 परसेंट की यहाँ पे कॉस्ट बेयरिंग की बात है। तो दोस्तों ये थोड़ा सा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे इंपॉर्टेंट था, ठीक है। तो इसको मैंने यहाँ पे होलिस्टिक में जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी था वो मैंने बता दिया। अब दोस्तों आज संडे है, जैसा कि मैं साइंस एंड टेक के आर्टिकल्स को डिस्कस करता हूँ, तो आइए चलिए ज़्यादा ना समय लेते हुए साइंस एंड टेक के आर्टिकल्स को देखते हैं।
दोस्तों साइंस एंड टेक के रिगार्डिंग में यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है दोस्तों, इसी एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ को यहाँ पे देखेंगे। दोस्तों यहाँ पे लिखा है the medicinal fungi may be suitable for identifying novel drugs. यहाँ पे दोस्तों देखोगे कि एक एनालिटिकल स्टडी की गई है आईएमएससी द्वारा, institute of mathematical science Chennai के द्वारा की गई है। यहाँ पे आप देखोगे दोस्तों कि किस तरीके से फंगी, फंगी जो इन्फेक्शन होता है ना, फंगी के ऊपर जो है एक रिसर्च किया गया है। उसमें क्या हुआ दोस्तों कि एक डेटाबेस तैयार किया गया है। डेटाबेस के तहत आप देखोगे कि यहाँ पे क्या है कि एक सौ चौरासी जो है मेडिकल फंगी का वो किया गया, डेटाबेस तैयार किया गया। एक सौ चौरासी मेडिकल फंगल बेस में आप देखोगे दोस्तों कि इस डेटाबेस के तहत क्या है कि इसमें इसके secondary metabolites, secondary metabolites in the sense समझने की कोशिश करो दोस्तों कि एक मैकेनिज्म्स की बात की गई, मतलब एक रिसर्च किया गया है कि जो उसके अंदर का जो इंटरनल एक्स, एक्स वो होगा ना, क्या बोलते हैं, स्ट्रक्चर होगा। जैसे मान के चलिए हमारी बॉडी जो है वो टिश्यू से बन के बनी है, बॉडी ऑर्गन बना पहले, मतलब सेल बना, फिर सेल से टिश्यू बना, फिर टिश्यू से बॉडी ऑर्गन बना, फिर बॉडी ऑर्गन से बॉडी बनी। तो उसी तरीके से इसके स्ट्रक्चर पे यहाँ पे एक रिसर्च की गई। तो इसके स्ट्रक्चर के तहत आप देखोगे दोस्तों कि यहाँ पे ये पाया गया है कि यहाँ पे देखिए दोस्तों, थोड़ा सा ये प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे एक नाम लिखा है दोस्तों, cordycepin, a secondary metabolites produced by the cordyceps species of fungus is known have the anti tumour properties. तो आप देखोगे दोस्तों कि एक कह सकते हो कि एक मेटाबोलिट्स है, मेटाबोलिट्स इन द सेंस समझने की कोशिश करो, मेटाबोलिट्स मतलब मेटाबॉलिज्म जो होता है फंगी का, उसके जो फंगी के मेटाबॉलिज्म में एक रिलीज होता है केमिकल टाइप का सब्सटेंस होगा जिसको कॉर्डिसिपिन बोलते हैं। ये बेसिकली क्या है कि एक एंटी ट्यूमर की प्रॉपर्टीज, ट्यूमर की बीमारी को रोकथाम में बहुत कंट्रोल करता है। और दोस्तों ये चीज़ इस पर रिसर्च की जा रही है और देखा जाएगा कि not only cordycepin in general, several secondary metabolites are known be the beneficials for the human in term of both therapy and health. तो वही वाली बात है दोस्तों कि ट्यूमर के कंटेक्स्ट में तो ये कॉर्डिसिपिन्स की यहाँ पे बात हो गई। अब और भी ऐसे बहुत से सेकेंडरी मेटाबोलिट्स हैं जो फंगी रिलीज करता है, जो कि ह्यूमन थेरेपी में एक बेहतर इम्यून सिस्टम के लिए और कई सारी बीमारियों से लड़ने के लिए कारगर होगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे एक बात लिखी है डाइवर्स स्ट्रक्चर, डाइवर्स स्ट्रक्चर के तहत यहाँ पे बात लिखी है दोस्तों, लिखा है कि in their analysis the researchers guided by the Arijit Samal from the IMSc found that the secondary metabolite structure was strictly distant from the existing drugs. मतलब जो एग्जिस्टिंग मार्केट्स में जो ड्रग्स अवेलेबल है ना, उस बीमारी को लेके, जैसे मान के चलिए ट्यूमर जैसी बीमारी को लेके जो ड्रग्स अवेलेबल है ना, जो उसका कह सकते हो कि केमिकल कंपाउंड है ना, वो सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स फंगी के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा अलग है। तो कह सकते हो कि about 94% of the chemical scaffolds identified in secondary metabolites of the medical fungi were not present in the approved drugs. तो वही वाली बात है दोस्तों कि चौरानवे प्रतिशत आप कह सकते हो कि जो उसका स्ट्रक्चर है ना, structure compound, chemical compound structure है ना, वो लगभग जो ड्रग्स अभी मार्केट में अवेलेबल है ना उसके मुकाबले कई गुना अलग है। तो इसी पे काफ़ी शोध चल रही है कि आगे किस तरीके से इसको मेडिकल पर्पस के लिए अपनाया जा सकता है। तो दोस्तों एक यहाँ पे ये साइंस एंड टेक के रिगार्डिंग में इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, ठीक है। अब इस मैं सेशन को यहीं पे कंक्लूड करूँगा। तो फिर ठीक है दोस्तों, पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। और हाँ, अब अपना डेली एडिटोरियल सेशन आएगा, ठीक है दोस्तों, तो पढ़ते रहिए, मस्त रहिए।